हेलो एंड welcome दोस्तों, sunrisers hyderabad वो टीम है जिसने इस बार सबसे ज़्यादा इंडियन टैलेंट को मौका दिया है और वहां पर सबसे ज़्यादा युवा भारतीय खिलाड़ी आपको नज़र आ रहे हैं, इंडियन अनकैप्ड प्लेयर नज़र आ रहे हैं। उसके अलावा इंडियन प्लेयर जो इंडिया खेल चुके हैं वो भी मौजूद हैं और साथ में दुनिया की क्रिकेट के बड़े सुपरस्टार जो फॉरेन प्लेयर हैं वो भी मौजूद हैं। तो इस सब पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हैदराबाद का कॉम्बिनेशन बहुत ज़बरदस्त नज़र आ रहा है। लेकिन ये हमारी डिफरेंट सीरीज है जिसमें हम बात करते हैं know your player, Indian uncapped player जो अब तक आईपीएल नहीं खेले हैं, जिनके बारे में आपको कुछ पता नहीं है, उनके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। हैदराबाद की टीम में अब्दुल समद, अभिषेक शर्मा, कार्तिक त्यागी, ये वो खिलाड़ी हैं जो इंडिया तो नहीं खेले लेकिन आप इनको जानते हैं। उसके अलावा umran malik, राहुल त्रिपाठी, मयंक मार्कंडे, ये वो खिलाड़ी हैं जो इंडिया भी खेल चुके हैं लेकिन अभी बहुत युवा खिलाड़ी हैं। लेकिन उसके अलावा भी छह खिलाड़ी ऐसे हैं जो इंडिया नहीं खेले और जिनके बारे में आप जानते नहीं हैं, तो उनके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। अगर आप नए हैं और आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन की घंटी दबा लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक और शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है जम्मू एंड कश्मीर से आने वाले vivrant sharma का। सिर्फ 23 साल का ये खिलाड़ी, इसने दो साल पहले जम्मू एंड कश्मीर के लिए क्रिकेट खेलना शुरू किया था और इनकी कहानी बड़ी मार्मिक है क्योंकि इनके भाई को ये बहुत क्रेडिट देते हैं, ये आज जहां भी हैं, क्योंकि 2.6 करोड़ में हैदराबाद की टीम ने इनको खरीदा था। 2020 में एक ऐसा वक्त आया जब इनके पिताजी की डेथ हुई और सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, इनका मेडिकल का बिजनेस था और सारी चीज़ें इनके बड़े भाई पर आ गई, जिन्होंने मेक श्योर किया कि उस डिफ़िकल्ट सिचुएशन में भी इनका भाई क्रिकेट खेलता रहे, क्योंकि उसके अगले साल ही इनको डोमेस्टिक में जम्मू एंड कश्मीर की तरफ से डेब्यू करने का मौका मिल गया था। तो उन सारे संघर्षों से जूझ कर ये यहाँ तक पहुँचे हैं। बेहतरीन खिलाड़ी हैं। प्रदर्शन की अगर बात की जाए तो इस साल डोमेस्टिक में बहुत अच्छा प्रदर्शन रहा। इंडियन क्रिकेट में जब इंटेंट की बात चल रही थी तो उन्होंने एमपी के खिलाफ एक पारी खेली थी, जिसकी वजह से साढ़े तीन सौ रन का स्कोर जम्मू एंड कश्मीर की टीम ने एमपी के खिलाफ चेज डाउन करके दिखाया था। उसके अलावा सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का सीजन भी इनके लिए जबरदस्त गया है। लगभग डेढ़ सौ के स्ट्राइक रेट से इन्होंने बल्लेबाजी की है। और जब इनका आईपीएल में सिलेक्शन हुआ उस वक्त ये रणजी ट्रॉफी खेल रहे थे अहमदाबाद में, गुजरात के खिलाफ पारी की हार का सामना करना पड़ा था जम्मू एंड कश्मीर की टीम को, तो ये इस वक्त अहमदाबाद में मौजूद थे। उसके बाद अगले खिलाड़ी की बात करें, samarth vyas, 27 साल के सौराष्ट्र राजकोट से आने वाला खिलाड़ी और बहुत वक्त से इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट में आप इस नाम को सुन रहे हैं क्योंकि 2015 से डोमेस्टिक क्रिकेट खेल रहे हैं। राइट हैंड बैट्समैन है, साथ में लेग स्पिन गेंदबाजी भी कर सकते हैं। और इस सीजन इनके लिए जो सबसे बड़ी खास बात रही है वो ये रही है, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने का काम इन्होंने किया।
एक सौ सतहत्तर दशमलव चार जीरो के स्ट्राइक रेट से इन्होंने 314 रन्स बनाए हैं। एज ग्रुप क्रिकेट भी खेल करके आए हैं, अंडर 16 ये सौराष्ट्र के लिए खेले, अंडर 19 भी खेले, तो बहुत वक्त से डोमेस्टिक में थे लेकिन जगह नहीं बन पा रही थी, आईपीएल में खेलने का मौका नहीं मिल रहा था। तो ये शायद ब्रेक थ्रू सीजन आप कह सकते हैं इनके लिए सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में रहा, जहां पर इन्होंने सबसे ज़्यादा छक्के तो लगाए ही लगाए, साथ में एक सौ सतहत्तर अठहत्तर के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की, सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ियों की सूची में रहे और जिस वजह से इन्होंने स्काउट्स जो डिफरेंट डिफरेंट टीमों के हैं उनको इंप्रेस किया और हैदराबाद की टीम ने इनको सिर्फ बेस प्राइस में ही खरीदा है। उसके बाद अगले खिलाड़ी की बात करें और अगले खिलाड़ी हैं sanvir singh, पंजाब लुधियाना से आने वाले 26 साल के sanvir singh. इंडियन क्रिकेट में आपको फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर बहुत रेयर मिलते हैं। इंडिया में, इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट में, इंडियन नेशनल टीम के साथ आपको बहुत कम गिने चुने फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर नजर आते हैं, तो ये उनमें से एक हैं। इस सीजन की इनके लिए जो हाईलाइट रही है वो रहा है इनका स्ट्राइक रेट। 186 के स्ट्राइक रेट से इन्होंने बल्लेबाजी की, 50 की एवरेज से इन्होंने रन बनाए। तो अब इस चीज से आप एक अंदाजा लगाइए, जो बल्लेबाज नंबर 6 नंबर 7 पर बल्लेबाजी करता हो उसका एवरेज 50 का हो, स्ट्राइक रेट 186 का हो, तो ये चीज पक्की है कि वो not out ज्यादा आता होगा तभी उसका एवरेज 50 का है, क्योंकि वो 50 रन हर मैच में नहीं बना सकता। यानी 186 के स्ट्राइक रेट से रन बना करके मैचेस फिनिश करते हैं, not out आते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ खेलते हैं, एक पर्टिकुलर रोल जो फिनिशर का है वो प्ले कर सकते हैं, साथ में गेंदबाजी बेहतरीन इन्होंने करके दिखाई है। सो एक ऑलराउंड गेंदबाज और साथ में बल्लेबाज आप कह सकते हैं कि ये बहुत कम आपको इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट में देखने को मिलते हैं। और मैं बहुत सरप्राइज था किसी और टीम ने इनके लिए बोली नहीं लगाई, क्योंकि हैदराबाद ने इनको सिर्फ 20 लाख रुपए में ही खरीद लिया था। राइट हैंड बैट्समैन है और राइट हैंड मीडियम फास्ट गेंदबाज हैं। उसके बाद अगले खिलाड़ी की बात की जाए तो upendra yadav, 26 साल के कानपुर यूपी से आने वाले, और ये खिलाड़ी बहुत वक्त से डोमेस्टिक क्रिकेट खेल रहा है। 2016 का इनका डेब्यू है। यूपी के लिए बहुत लंबे वक्त तक खेले, अपनी सर्विसेज दी और ये कंप्लीट प्लेयर है, तीनों फॉर्मेट खेलते हैं, longer format of the game में भी अच्छी खासी एवरेज है, 45 के एवरेज से रन बनाते हैं। वनडे क्रिकेट की बात की जाए यानी विजय हजारे में भी अच्छे एवरेज से रन बनाते हैं। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में इस साल इनका सीजन अच्छा गया, बट रणजी ट्रॉफी में और भी अच्छा गया। अच्छे स्ट्राइक रेट से रन बना सकते हैं, विकेट कीपिंग करते हैं और यूपी की टीम के लिए जो फिनिशर का रोल था पर्टिकुलर बहुत खेलते रहे थे। और अब वो काम इन्होंने रेलवे के लिए करना शुरू किया है, क्योंकि अब इनकी टीम बदल करके हो गई है रेलवे, तो अभी रेलवे से ज़्यादा खेलते हैं और साथ में विकेट कीपिंग कर सकते हैं। upendra yadav को सिर्फ 25 लाख की कीमत में sunrisers hyderabad ने इस साल ऑक्शन में खरीदा था। उसके बाद अगले खिलाड़ी की बात की जाए mayank dagar, जो खेलते तो हिमाचल प्रदेश से हैं लेकिन इस खिलाड़ी का कनेक्शन दिल्ली से है। इंडिया अंडर 19 भी खेले, लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं, बल्लेबाजी भी कर सकते हैं और इस साल इस सीजन जो सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का था, फाइनल मैच में इन्होंने जबरदस्त गेंदबाजी की थी और अब एक फाइटिंग स्पिरिट वाले क्रिकेटर आपको नजर आते हैं। पहले बड़े एवरेज से क्रिकेटर नजर आते थे, लेकिन अब थोड़ा सा एटीट्यूड इनका बदला है टुवर्ड्स द गेम. सो बहुत लड़ के क्रिकेट खेलते हैं, अच्छी स्पिरिट के साथ क्रिकेट खेलते हैं। तो अब देखना यह है कि इस साल इनको इस हैदराबाद की टीम में मौके मिल पाते हैं या नहीं, क्योंकि जब इनका एटीट्यूड बदला है और डिफरेंट तरीके से खेलने लग गए हैं तो अब परफॉर्मेंस में भी इनके डिफरेंट चीज़ आपको नजर आने लग गई है। इंडिया अंडर 19 टीम को ऑलरेडी रिप्रेजेंट कर चुके थे कई साल पहले, लेकिन उसके बाद बीच में गायब हो गए थे। बहुत वक्त बाद इनकी चर्चा होनी शुरू हुई है, क्योंकि जब अंडर 19 में गए थे तब इनको बड़ा टैलेंटेड लेफ्ट आर्म स्पिनर माना जा रहा था, लेकिन उसके बाद बीच में काफ़ी सारा वक्त जो है वो खाली चला गया इनके लिए। लेकिन पिछले एक दो साल से इनकी चर्चा काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है, जिसकी वजह से हैदराबाद की टीम ने इनको खरीदा भी है। उसके बाद एक और युवा खिलाड़ी की बात करते हैं, 19 साल के nitish reddy, और इस खिलाड़ी ने इस साल रणजी ट्रॉफी में बहुत कमाल का प्रदर्शन किया। उसके अलावा भी बाकी फॉर्मेट में भी अच्छा प्रदर्शन देखने को मिला, लेकिन मेन जो रणजी ट्रॉफी में इन्होंने अपनी टीम के लिए विकेट्स निकाले हैं वो काबिले तारीफ रहे हैं, क्योंकि 19 साल का गेंदबाज जो विकेट निकाल रहा था, साथ में बल्ले से भी कुछ पारियां देखने को मिली, तो बेसिकली एक ऑलराउंडर हैं, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज हैं और राइट हैंड बैटिंग करते हैं। वाइजैग से आते हैं, विशाखापट्टनम आप जिसको कह सकते हैं, आंध्र प्रदेश से डोमेस्टिक की टीम में खेलते हैं। 2020 का इनका डेब्यू है और इस साल जो इनका डोमेस्टिक में प्रदर्शन रहा और इनकी उम्र कम होने की वजह से भी इनको टीमों ने स्पॉट किया और कई टीमों ने इनके लिए बोली भी लगाई थी। उसके बाद अगले खिलाड़ी की बात करें तो Anmolpreet Singh, 26 साल के पटियाला से आने वाले, पंजाब से डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते हैं, मुंबई इंडियंस का हिस्सा रहे और साथ में प्रभसिमरन सिंह और Anmolpreet Singh, इन दोनों का आपस में कनेक्शन भी है। तो ये बेहतरीन खिलाड़ी हैं, ज़्यादा ये longer format of the game के प्लेयर नजर आते हैं। इस साल इन्होंने रणजी ट्रॉफी में एक सेंचुरी लगाई थी एमपी के against. Shorter format of the game के उतने बेहतर प्लेयर माने नहीं जाते, बट थोड़ा बहुत काम इन्होंने अपने गेम पर किया है। अगर टी ट्वेंटी क्रिकेट की बात की जाए तो पंजाब के लिए इस साल कुछ मैचेस खेलने का मौका मिला था इनको, लेकिन प्रदर्शन अभी तक मुझे पर्सनली बहुत इंप्रेसिव नहीं लगा in terms of T twenty cricket बात की जाए। लेकिन जब ये आए थे तो इनकी टेक्निक की बात बहुत होती थी, longer format of the game के इनके खेल की बात बहुत होती थी कि बहुत सॉलिड बैट्समैन है, टेक्निकली साउंड बैट्समैन है, लंबी रेस का घोड़ा है, but shorter format of the game में शायद कभी भी लगा नहीं, क्योंकि मुंबई के लिए भी खेलने का मौका इनको बहुत मिला है, वहां पर भी कुछ ऐसा खास ये दिखा नहीं पाए जिससे इनके बारे में चर्चा बहुत ज्यादा हो। फिलहाल हैदराबाद की टीम ने इनको अपनी टीम में पिक किया है।
और देखना यह है कि अपने गेम में कितना इंप्रूव इन्होंने किया है, जो अपनी टी ट्वेंटी की स्किल है उसको कितना एनहेंस किया है। टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, राइट हैंड बैटिंग करते हैं। तो दोस्तों ये है वो सारे खिलाड़ियों की लिस्ट जिनके बारे में आपको बहुत ज़्यादा पता नहीं था। सो नो योर प्लेयर की सीरीज का ये वीडियो आपको कैसा लगा है, specially Vivrant Sharma left hand batsman जो ओपनिंग का ऑप्शन भी देंगे sunrisers hyderabad की टीम को, तो इस वीडियो के बारे में अपनी राय जरूर दीजिए। अब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन की घंटी दबा लीजिए। आप सभी दोस्तों का इस वीडियो में जुड़ने के लिए शुक्रिया। Thank you, see you in next video.